प्यारे दोस्तों, सबसे पहले भूगोल विषय से संबंधित आपत्तियों के निस्तारण हेतु गठित पैनल में सम्मिलित एक्सपर्ट को सबसे पहले तीन तोपों की सलामी देते हुए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूँ। अब देखिए, आप लोगों का इंटरव्यू के लिए चयन हो चुका है, फिर भी आप लोग परेशान हैं कि अंतिम कट ऑफ क्या जाएगा, किसका कितना क्वेश्चन है, क्या है, आपको लगभग अनुमान लग ही गया है। फिर भी मैं अपने तरफ से बताना चाहूँगा कि अब आप चाहे जो भी कर लें, अपना नंबर बढ़ा नहीं सकते और दूसरे का नंबर घटा नहीं सकते हैं। केवल तीन काम कर सकते हैं अब, और उस पर अपने आप को कंसंट्रेट कीजिए। पहला है, सभी आवश्यक डॉक्यूमेंट तैयार कर लें, बहुत लोग अभी भी घूम रहे हैं। दूसरा, इंटरव्यू में 45 अंक प्राप्त करने के उचित प्रयास करें, जो भी समुचित प्रयास कर सकते हैं वो उसको कीजिए, 45 प्लस आप नंबर लाइए। ये अगर जो व्यवस्था हो जाता है, तैयारी कर लेते हैं आप, तो तीसरा है कॉलेज चयन में विशेष सतर्कता, क्योंकि आपका फाइनली सिलेक्शन हो गया तब भी कॉलेज यदि आप कायदे से सिलेक्शन नहीं किए हैं, अच्छा कॉलेज नहीं मिला या अन्य क्या दिक्कतें आ सकती हैं, यदि इसमें आप चूक करते हैं तो अंतिम चयन होने के बाद भी आपको कोर्ट का चक्कर लगाना पड़ सकता है। क्या-क्या विषय हैं महत्वपूर्ण इस वीडियो के? कॉलेज चयन में किन बातों का रखा जाए ध्यान, इसको मैं बताऊंगा। इसमें पीजीटी भूगोल का पेपर स्तरीय होने के बाद भी कट ऑफ अधिक क्यों गया, इसके लिए मैं भी तीन तोपों की सलामी का हकदार हूं दोस्तों, यदि आपको लगता है तो। इंटरव्यू के लिए कट ऑफ क्या है, यानी कि अभी जो जारी हुआ है इंटरव्यू के लिए लड़कों का, वह कितने प्रश्नों तक के कैंडिडेट्स को कॉल किया गया है इंटरव्यू में, इसके बारे में जानकारी देंगे, ये भी अनुमानित होगा। और फाइनल सिलेक्शन कितने प्रश्न पे होगा, ये सबसे बड़ा रहस्य वाला अंतिम है, इस पर भी तोपों की सलामी मिल सकती है। फिर से मुझे तैयार हूँ, आगे चलते हैं। पीजीटी 2016 कॉलेज आवंटन जनरल का देखिए, ये मैं अपना ही डाला हूँ और मैंने ये पांच चॉइस भरा हुआ था। देखिए, जो पहला मेरा चॉइस था वो चंदौली में सदलपुरा बनारस से सटा हुआ था, इसलिए मैंने इसको पहला चॉइस डाला था। गलती से लाख भी हो गया ये, लेकिन ईश्वर की कृपा, यह चौथे रैंक पे जो था उसको ये पहला मेरा मिल गया। दूसरा गाजीपुर में था, वह मुझे अलाट हो गया। पांचवा रैंक आपको इधर दिख रहा है मेरा था, वो मुझे अलाट हुआ। जो मेरा तीसरा चॉइस था वह बाईसवें रैंक वाले को मिला, और गाजीपुर में जो था ये चौथा चॉइस मेरा, ये ग्यारहवें रैंक वाले को आवंटित हुआ, और पांचवा चॉइस मेरा अठारहवें रैंक वाले को आवंटित हुआ मिला।
इस तरह से आप जानते हैं कि केवल आपको कॉलेज चॉइस में पाँच ही कॉलेज भरने होते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है, यदि आपको विश्वास है कि टॉप थर्टी में आएंगे जनरल में और ओबीसी वालों के लिए, तो वह पांच चॉइस कोई भी आप अपने हिसाब से भर लीजिए, लगभग आपको पाँच में से एक मिल जाएगा। लेकिन टॉप थर्टी से ऊपर यदि आप हैं तो आपके लिए एक मैं सुझाव दूंगा, क्रमांक एक, दो, तीन, चार तक आप जो बेस्ट मानते हैं उसको आप भरिए। और पांचवा देखिए, जब आपका ऊपर वाला पांचों का पांचों आपका ऑप्शन इस्तेमाल कर लेगा तो आप जीरो ऑप्शन पे आ जाएंगे। फिर आयोग अपने हिसाब से रैंडमली कहीं भी आपको उठा के फेंक देगा। पश्चिम में है तो पूर्वांचल में आ जाएंगे, पूर्वांचल में है तो पश्चिम में चले जाएंगे आप। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि पांचवा, यदि आपको लगता है कि नहीं मेरिट में मेरा सिलेक्शन होगा लेकिन टॉप मेरिट में मुझे नहीं रहना है, टॉप थर्टी में आना संभावना कम है, तो आप चार भरिए। पाँचवें को कोई अपने आसपास के ज़िले में जिसको आपको लगता हो कि इसको जल्दी अपने पांच ऑप्शन में कोई नहीं डालेगा, उसको सेफ्टी के तौर पे डाल करके रखिए। क्योंकि इससे क्या होने वाला है इसको मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ। देखिए, जैसे ये है जनरल का है, ये बाईसवां, चौबीसवां, सत्ताईसवां और तैंतीसवां रैंक है। इसमें देखिए तैंतीस वाले रैंक वाले ने देवरिया ज़िला का ये रहने वाला है, बलरामपुर में ये पा गया है। ये दो सौ एक किलोमीटर पर पाया है, सबसे बेहतरीन, ये सबसे कम दूरी पर ये पाया हुआ है, एक तरह से कहा जाए इस रैंक पे रहते हुए। आप बाईसवें वाले को देखिए, महाराजगंज, इनको बलिया मिल गया, एक सौ नवासी किलोमीटर दूर ये आके नौकरी कर रहे हैं। आज जो लोकेशन है ये बलिया में, ये बहुत ही ख़राब लोकेशन पे है, इनको कोई साधन भी नहीं मिलता है। और ये बलरामपुर अगर जो ये ऑप्शन में डाले होते तो ये पंचानवे किलोमीटर पे ये सर्विस कर रहे होते हैं आराम से। चूँकि ये पांच ऑप्शन जो भी डाले होंगे वह दूसरा ऊपर वाले रैंक वाले ने इस्तेमाल कर लिया होगा, इनको नहीं मिला तो रैंडमली ये बलिया आ गए। फिर भी चलिए एक सौ नवासी किलोमीटर दूर आए। अब देखिए चौबीस रैंक था इनका, देवरिया के रहने वाले थे, इनको अलीगढ़ भेज दिया गया। कितना किलोमीटर घर से है, मैंने घर से पूरा किलोमीटर मैंने डाल के गूगल पे इनका निकाला हुआ है कॉलेज का, सात सौ इकतीस किलोमीटर ये दूर चले गए। यदि ये बलरामपुर डाले होते तो दो सौ बयालीस किलोमीटर पर ये सर्विस कर रहे होते। मिर्ज़ापुर वाले को देख लीजिए, अलीगढ़ इनको भी भेज दिया, ये पाँच सौ संतानवे किलोमीटर दूर जा कर के सर्विस कर रहे हैं, इनके घर से दूरी निकाला गया है एड्रेस के हिसाब से। ये बलरामपुर डाले होते तो तीन सौ चौवालीस किलोमीटर, तो कुछ ना कुछ फ़ायदा रहा होता। लेकिन ये तैंतीस वाले ने देखिए इसको आवंटित हो गया। हो सकता है कि तैंतीस वाले का भी पांच जो ऑप्शन ये दिए हों इनका इस्तेमाल हो गया हो और रैंडमली ही इनको ये बलरामपुर मिल गया हो। इसलिए सेफ्टी यदि आप लोग चाहते हैं तो अपने एरिया का कम से कम यदि 30 से ऊपर जनरल वाले और ओबीसी हैं, यदि लगता है 30 तक तो संभावना है कि पाँच में से कोई एक न एक आपको मिल जाना चाहिए। कई सारी चीज़ें इस पर डिपेंड करती हैं, केवल ये नहीं कि आप भरेंगे। हो सकता है कि आपके ज़िले से काफ़ी अभ्यर्थी भूगोल में हो, तब आपके ज़िले में जो सीटें होंगी वो आपस में ही ले लेंगे, फिर आप खाली बचेंगे। इसलिए अगल बगल में भी डालना है। पूर्वांचल में यदि ज़्यादा लड़के सेलेक्ट हैं तो पूर्वांचल के ज़िले समाप्त हो जाएंगे, आपको पश्चिम में जाना होगा। पश्चिम में ज़्यादा होंगे तो ख़त्म हो जाएंगे, पूर्वांचल में आना पड़ेगा। तो बहुत सारी कंडीशंस है, केवल मेरे कहने का एक तात्पर्य मत निकालिएगा, आप लोग भी समझदार हैं, समझ रहे हैं परिस्थितियाँ। मैं सेफ्टी के तौर पे एक बताना चाहता हूँ कि पाँचवें नंबर का जो होगा उसको अपने ही क्षेत्र में किसी इंटीरियर में डालिए, क्योंकि हर व्यक्ति चाहता है कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा नहीं मिले तो ये पाँचवां मिल जाए, और पाँचवें को भी बेहतर लोकेशन पे लोग डालते हैं और उस एरिया का जो भी रहेगा वो ले जाता है। शहरी क्षेत्र में आप डाल रहे हैं उसका कोई मतलब नहीं यदि आप नीचे मेरिट में, तो वो निश्चित रूप से टॉप मेरिट वाला उसको ले जाएगा। दूर का भी है, बनारस का है, कानपुर अगर जो सिटी के आसपास में है और बनारस में नहीं है उसके आसपास तो कानपुर डाल देगा, बच्चों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे, रहने की व्यवस्था रहेगी। लखनऊ में लोग जा कर के इधर से लेंगे, तो उधर इस तरह से आपको जो प्राइम लोकेशन वाला है वो जल्दी मिलता नहीं है आपको। तो इसका भी ध्यान रखना है कि जो भी करना हो चार में ऊपर करिए, पाँचवें में आपको ध्यान देना है। यहाँ पे देख लीजिए ओबीसी का एक सिंपल सा सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर ये रैंक है, ओवरऑल रैंक है। ये ओबीसी में ये लोग थे। ये तिहत्तर नंबर पे ये अमेठी के निवासी हैं, इलाहाबाद में इनको मिला हुआ है। इनके घर से एक सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी पे ये विद्यालय इनको मिल गया। वहीं सत्तर रैंक पे देखिए बलिया के हैं, इनको औरैया मिला है, ये पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर दूर गए हैं। यदि ये बलरामपुर ये डाले होते, जो कि बहत्तर नंबर वाले को मिला हुआ, देखिए ये सत्तर पे रह के बलरामपुर को नहीं ले पाए और बहत्तर वाला बलरामपुर को मिला। इसको भी रेंडमली ही मिला होगा, ये भी इसको डाला नहीं होगा, ये जानिए रेंडमली इसको मिला, भाग्यशाली था, इसका भी पांचवा ऑप्शन समाप्त हो गया होगा। तो यदि बलरामपुर डाले होते तो दो सौ बावन किलोमीटर दूरी पे ये सर्विस कर रहे होते। यदि ये प्रयागराज डाले होते तो दो सौ बहत्तर किलोमीटर की दूरी पर रहते, अपने लोकल्टी में रहते। लेकिन इनका भी पांचवा ऑप्शन ख़त्म हो गया सत्तर वाले का, और ये औरैया पटका गए। इकहत्तर नंबर पर देख लीजिए संत कबीर नगर जालौन, ये चार सौ सत्तासी किलोमीटर दूर जा कर के ये सर्विस कर रहे हैं। जबकि बलरामपुर देखिए ये बहत्तर वाला ले लिया है। संत कबीर नगर से जो बलरामपुर वाला विद्यालय है उसकी दूरी कितनी है, एक सौ सत्रह किलोमीटर। लेकिन ये कहाँ चले गए, जालौन, चार सौ सत्तासी किलोमीटर। इन सब चीज़ों को आप लोग ध्यान में रखेंगे। चार ऑप्शन आप लोग अपने मन से भरिए, हो सकता है तीन भरिए यदि लगता है कि सिलेक्शन होगा नहीं होगा, एकदम बॉर्डर पे हैं तो आ, मैं कहूँगा कि आप तीन दो भरिए बॉर्डर वाले, और लास्ट के दो थोड़ा सा इंटीरियर अपने लोकल्टी में देख करके भरिए, जिसको कि जल्दी आदमी भरना पसंद न करता हो, तो आप अपने लोकल्टी में बचेंगे, और नहीं तो पटकाएंगे जा करके झांसी आगरा इधर से, और उधर वाले आकर के इधर बलिया गाजीपुर में पटका जाएंगे।
तो इसका ध्यान रखेंगे आप लोग। चॉइस फिल करते समय अभी आप लोगों को कैटेगरी वाइज ही कॉलेजों की सूची दिखाई दे रही होगी, उसी में से आपको कॉलेज का चयन करना है। इसको लेकर के ओबीसी और एससी वाले परेशान हैं कि यदि मेरा सिलेक्शन जनरल में हो गया तो मेरा ऑप्शन तो जीरो हो जाएगा, फिर कहीं भी हमें कॉलेज आवंटित कर दिया जाएगा। लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपका जनरल में सिलेक्शन होता है तो भविष्य में जो रिजल्ट आएगा और जिन लोगों का भी जनरल में सिलेक्शन हुआ रहेगा उन लोगों के लिए साइट एक हफ्ते के लिए पुनः खोली जाएगी। इसमें आप लोगों को फ़ायदा ये होगा कि आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप किस रैंक पे हैं और आपसे ऊपर जनरल में जनरल कैंडिडेट्स कितने हैं। आप उनसे संपर्क करके उनका ऑप्शन जान करके और इच्छा अनुसार आप अपना चॉइस जनरल में भी भर सकेंगे। इसलिए आप लोग इस चीज़ के लिए एकदम निश्चिंत रहिए। साइट फिर से आप लोगों के लिए जनरल कैटेगरी के लिए खुलेगी।
अब कॉलेज चयन में सबसे महत्वपूर्ण तथ्य क्या है, इसको देखिए। कॉलेज में जनशक्ति में कमी के कारण पद समाप्त तो नहीं हो गया है। बहुत लोग इसको समझ ही नहीं पाएंगे ये क्या है। आप एक चीज़ समझ लीजिए ध्यान से कि अधियाचन दो तीन साल पहले का निकला हुआ है, चार साल पहले का अधियाचन है सब। उसमें जितने अधियाचित पद आए हैं पाँच साल के अंदर कई विद्यालयों में छात्रों की संख्या कम हो गई। कम होने की वजह से जितने टीचर की ज़रूरत छात्र संख्या के आधार पे ही पद सृजित होते हैं। यदि छात्र संख्या कम हो गई तो वहाँ पे पद कम हो जाएगा, लेकिन अधियाचन पहले का है, आपको नियुक्ति हो जाएगी, यहाँ से लेटर यहाँ से बनकर लिस्ट में चला जाएगा, लेकिन ज्वाइनिंग लेटर आपको विद्यालय के तरफ से इशू नहीं हो पाएगा क्योंकि वहाँ पे पद आपका समाप्त हो गया है। तो इसका ध्यान रखेंगे। अब इसको कैसे समझेंगे, जैसे देखिए टीजीटी पीजीटी 2016 में लगभग 200 से अधिक अभ्यर्थी इससे प्रभावित हुए। 200 से अधिक अभ्यर्थी ऐसे थे हैं जो अभी भी मार्केट में घूम रहे हैं, ज्वाइन नहीं कर पाए हैं। यहाँ से लिस्ट तो दिखाया गए, वहाँ पे जब डीआईएस के पास से देखे लिस्ट चला गया डीआईएस के पास, डीआईएस से भी लेटर आ गया, फिर कॉलेज गए पता करने के लिए लेटर क्यों नहीं आया, तो वहाँ से लिख कर मिल गया कि जनशक्ति की कमी के कारण कार्यभार ग्रहण नहीं कराया जा सकेगा। अब उनकी तो सीटें ही नहीं है, उनको वो कॉलेज आवंटित हो गया। उसके बाद ये लोग आयोग पहुँचे, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड। आयोग ने सीधे कहा ये तो डीआईएस और प्रबंधक की गलती है, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। फिर अंततः इन लोगों को हार करके कोर्ट के शरण में जाना पड़ा। अब एक इसका छोटा सा एग्जाम्पल ले लीजिए, विकास इंटर कॉलेज खेसरहा सिद्धार्थनगर, जो सिद्धार्थनगर के लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे वो जानते होंगे इस विद्यालय को।
में पीजीटी भूगोल, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान और शिक्षा शास्त्र, ये चार विषय के पीजीटी गए, वहाँ पे अलाट हुआ। टीजीटी गणित का भी वहाँ पे अलाटमेंट हुआ। जब अभ्यर्थी पहुँचे तो वहाँ पे इसी के कारण इनको लौटा दिया गया। इसी में से एक जो टीचर हैं अभी हमारे यहाँ एक महीना पहले हमारे कॉलेज में आके ज्वाइन किए हैं। और ये पीजीटी भूगोल में जिनका चयन हुआ था, अभी अभी सोशल साइंस में इनका सिलेक्शन हुआ है, इसके तहत वो जा कर के ज्वाइन किए हैं। पीजीटी में अभी चक्कर ही काट रहे हैं। तो इसको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। क्यों ध्यान देने की ज़रूरत है आपको मैं बता दिया। अधियाचन पहले का है, आपको सीट आवंटित आयोग कर देगा, उसके पास रिकॉर्ड है, आप जाएंगे तो वह पद समाप्त हो गई होगी। इस तरह से पूरा का पूरा खेल बिगड़ जाएगा, आप टॉप पे रह करके भी बॉटम पे आ जाएंगे। तो इसके लिए करें क्या हम लोग? आपके पद पर किसी का प्रमोशन तो नहीं हो गया है, ये भी ध्यान देना है। आपके पद पर जिस पद के लिए आप अप्लाई किए हैं, 2016 में अधियाचन, 2016-17 में अधियाचन गया, बाद में मैनेजर लोग हैं कुछ न गुड़ा घड़ित कर करके और उस पर प्रमोट कर देते हैं टीजीटी वाले को पीजीटी पर, तो प्रमोशन से वो पद भर गई। अब आप जाएंगे तो नियमतः आप हकदार हैं वहाँ पे जाने के लिए, नियुक्ति पाने के हकदार हैं, लेकिन फिर अब कोर्ट कचहरी का मामला वहाँ पे लगेगा, लंबा प्रोसीजर हो जाएगा। इस तरह के मामले कई जगह देखने को मिले हैं, इसलिए मैं इसको आगाह कर रहा हूँ। तो इसके लिए करें क्या दोनों केस के लिए? सीधी सी बात है भाई, आप सबसे पहले जो ये दिमाग लगा रहे हैं ना कि कितने तक गया है, कितना कट ऑफ है, कितने तक का सिलेक्शन होगा, इस पे दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, आप केवल अब इंटरव्यू के लिए तैयारी कर सकते हैं और कॉलेज आपके सामने है महत्वपूर्ण जो विषय, इसका आप चयन करने में जितना ताकत झोंक सकते हैं इस पे ताकत झोंकिए। जो भी आप पांच कॉलेज डालने वाले हैं उसके बारे में अपने दोस्त मित्र वहाँ के लोगों से, अध्यापकों से संपर्क करिए और उसके बारे में आंतरिक जानकारी लीजिए। कई बार जाएंगे वहाँ के अध्यापक से पूछेंगे, खुल करके आपको कुछ भी बताएगा नहीं, क्योंकि आप वहाँ के मेंबर नहीं हैं, आंतरिक चीज़ें नहीं बता पाएगा वो, कोई समस्या हो गई तो। तो इस इसके बारे में आपको खोज खबर रखनी है, पद है या नहीं है, कोई प्रमोट हो गया है कि नहीं हुआ है, इस तरह की चीज़ें, स्पष्ट पद है कि नहीं, बस इतना जानिए, ये आपको पता कर लेना है। उसके बाद भी बहुत सारे मुद्दे हैं जिसको आपको ध्यान देना है। जैसे अगला देखिए, मैनेजमेंट को लेकर कोई विवाद तो नहीं है। कई जगह मैनेजमेंट को लेकर के ही विवाद रहता है, आप ज्वाइन करने जाएंगे, दूसरा जो है कि दौड़ाने लग जाएगा, क्या करेंगे, या उसमें परेशान करेंगे, एक मैनेजर ज्वाइन कर देगा, दूसरा कुछ और करेगा, कई तरह की समस्याएं होती हैं। वहाँ विवाद की स्थिति हमेशा आपको मिलेगी, आपके साथ कुछ नहीं है तो आगे भविष्य में कुछ विवाद हो सकता है। तो यदि आपके पास चयन का भी ऑप्शन है तो इन विवादों से दूर रहने का प्रयास करना है। तो ये सब चीज़ें आपको पता करना है।
मैनेजमेंट एवं अध्यापकों के बीच कोर्टबाजी तो नहीं है। कई सारे ऐसे विद्यालय हैं जहाँ पे थोड़ा सा भी मामला हो तो अध्याप अध्यापकों पर मैनेजमेंट की तरफ से या मैनेज मैनेजर पे अध्यापकों के द्वारा कोर्ट कचहरी का मामला चलता रहता है। तो ऐसे विद्यालयों में जीवन नरकी हो जाएगा। तो इसका भी पता कर लीजिए कि वहाँ का माहौल कैसा है। चूँकि आपको ऑप्शन अभी है, आपको अंततः जो मिल जाएगा वहाँ तो आपको सर्विस करना ही है। आप लोग आयोग से जा रहे हैं, पढ़े लिखे हैं, माहौल भी अच्छा बनाएंगे, निश्चित रूप से है, पठन पाठन से मतलब रखेंगे। फिर भी समस्याएं आती हैं, इसलिए पहले मैं आपको आगाह कर रहा हूँ। मैनेजर एवं प्रिंसिपल का स्वभाव कैसा है। यदि प्रिंसिपल अच्छा है विद्यालय का तो बहुत अच्छा है, क्योंकि काम तो प्रिंसिपल के साथ आपको करना है। मैनेजर का भी फिर स्वभाव मायने रखता है। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा सा आप लोग जानकारी ले लेंगे। अब दूसरे राज्यों के अभ्यर्थी क्या करेंगे, तो ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी देख करके जैसे घर आना जाना हुआ उसके हिसाब से अपना कॉलेज का चयन करेंगे। अब वो इन सब चीज़ों का कैसे पता लगाएंगे, कौन सा कॉलेज कैसा है, वहाँ का क्या स्थिति है, तो यह एक कठिन विषय है। इसको किसी न किसी स्रोत से बहुत सारे ग्रुप बनाए हैं आप लोग और उससे जुड़े हैं, उन ग्रुप के माध्यम से कोई कॉलेज आप डालना चाह रहे हो तो कुछ पता कीजिए कि क्या स्थिति है वहाँ की। उसके बाद से पूर्वांचल की सीटों पर अधिक मारामारी रहती है। एक चीज़ और दूसरे राज्यों वाले ध्यान देंगे, पूर्वांचल के सीट जो हैं इधर कम निकलती हैं और इधर कैंडिडेट्स भी कुछ ज़्यादा ही निकल जाते हैं, इसलिए इधर के लोग पश्चिम में जाते हैं। तो यदि दूसरे राज्य वाले यदि ये सोच रहे हो कि पूर्वांचल की सीटें भरें तो अच्छी है, मेरिट में आप हैं तो निश्चित रूप से आएंगे, नीचे रहेंगे तो समस्याग्रस्त ज़रूर है और कुछ चीज़ें बारीकियां हैं जिसको कही नहीं जाती हैं, आप लोग समझ सकते हैं उतना। इस तरह से आप लोग जो भी ये पॉइंट्स मैंने आपको बताया है इस पर आप लोग अधिक से अधिक समय खर्च कीजिए। कॉलेज को एकदम खंगाल डालिए, उसको भरने से पहले उसके बारे में सटीक जानकारी जुटा लीजिए, तभी उसको आप फिक्स कीजिए। आगे अब pgt geography expected underline पहले ही कर दिया हूँ, शब्द का मतलब समझिएगा आप लोग, अनुमानित है। Cut off for interview after written result आ गया है। अब 2021 का रिटर्न रिजल्ट आया, कहाँ तक हुआ है, ये सीटों की संख्या दी हुई है। कट ऑफ प्रश्नों की संख्या देख लीजिए, जनरल में 89 सुनने को मिल रहा है, कुछ लोग कह रहे हैं 88 पे भी हुआ है, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं हुआ है, और ओबीसी में 94 पे हुआ है, कुछ लोग कह रहे हैं 93 पे हुआ है। तो एक मोटा मोटी ये अनुमान है 93, एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन लोग जोड़ने में गलती कर रहे हैं, कुछ लोग पहले से ही आंसर की के बाद भी बढ़ा लिए थे अपना कि टेलर बढ़ेगा तो उसके लिए तोपों की सलामी पहले ही दिया जा चुका है एक्सपर्ट को, तो वो सब जोड़ करके सही से लोग आकलन नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन अभी तक जो सटीक जानकारी हमारे पास है 94 पे ओबीसी में हुआ है, एससी में 89 पे हुआ है, इस पर भी थोड़ा बहुत डाउट है। और इस बार देख रहे हैं जनरल का और एससी का दोनों का कट ऑफ सेम हो गया है, इसके लिए भी आप लोग बधाई के हकदार हैं भाई। साक्षात्कार में कितने लोगों को बुलाया गया है? जनरल में पाँच
ओबीसी में दो सौ तिरानवे और एससी में एक सौ उनचास, कुल नौ सौ इक्यासी लोगों को कॉल किया गया है इंटरव्यू के लिए। अब कट ऑफ के अंतर्गत प्रश्नों की संख्या, मतलब कितने प्रश्न से लेकर के हाईएस्ट मैं इसमें उच्चतम 107 मान के अभी भी चल रहा हूँ। मुझे अभी 107 भी मिला नहीं है, 106 तक ही कैंडिडेट्स मिले हैं, तो मैं 107 ही मान के चल रहा हूँ। तो इसमें 19 क्वेश्चन पे आपके देख रहे हैं पाँच सौ उनतालीस, चौदह क्वेश्चन पे दो सौ तिरानवे। अब आप इसमें कहेंगे ई डब्ल्यू एस की चर्चा कहीं नहीं हो रही है, तो बस केवल मैं कट ऑफ वाले प्रश्नों की संख्या बता दूं, 94 पे ई डब्ल्यू एस में चयन हुआ है। इसके अलावा सभी को रेड रखा हूं क्योंकि मेरा भी माइंड ब्लैंक है ई डब्ल्यू एस को लेकर के, मैं भी समझ नहीं पा रहा हूं। अब देखिए मैं उच्चतम कितना रखा हूं, 107 क्वेश्चन रख रहा हूं, लेकिन गुप्त सूत्रों के आधार पर चलने वाले कुछ ऐसे चैनल हैं जो उच्चतम प्रश्न कितना मान रहे हैं, 115 तक गया है बता रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं अभी तक तो मुझे 107 ही नहीं मिला, 115 तक गुप्त चैनल वाले बता रहे हैं। यदि ऐसा है तो 110 से अधिक प्रश्न करने वाले अभ्यर्थियों को एक बड़े तोप के साथ बधाइयाँ। और यदि 110 प्रश्नों से ऊपर के अभ्यर्थी नहीं मिलते हैं तो गुप्त सूत्रों वाले ऐसे यूट्यूब चैनलों को तीन तोपों की ज़बरदस्त सलामी। अब फाइनल कट ऑफ देख लेते हैं क्या जाएगा। इस टेबल को आप लोग ध्यान से समझिए, आप अपना फाइनल कट ऑफ लगभग अनुमान लगा सकते हैं। इसको मैं पिछली बार कट ऑफ वाले वीडियो में डाला था और इसको यदि आप नहीं समझेंगे तो मेरे कट ऑफ को भी आप नहीं समझे पिछला। इसमें देखिए ग्यारह प्रश्न थे, सीरियल नंबर इधर दिया हुआ है, ये ग्यारह टॉप टू बॉटम ग्यारह तक जो है एक सौ सैंतीस कैंडिडेट थे इसमें, और इसमें से पैंतालीस लोगों का चयन हुआ था। ध्यान से इस टेबल को समझिए, समझेंगे तब आप समझेंगे कि मेरा कट ऑफ क्यों गलत गया। यहाँ ग्यारह प्रश्नों पर एक सौ सैंतीस अभ्यर्थी थे और आज के डेट में जो कट ऑफ जारी किया गया है उसमें ग्यारह प्रश्नों पे यदि एक सौ सात मैं मानता हूँ तो वहाँ से आप पीछे आते हैं तो ग्यारह प्रश्नों पर लगभग पाँच सौ से छः सौ अभ्यर्थी हैं आपके। तो छः सौ अभ्यर्थी जब यहीं पे आ गए, मेरा बेस ही जब सही नहीं रहा तो मेरा कट ऑफ कैसे सही होगा। अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि इसमें आप देख रहे हैं कि सीरियल नंबर पाँच तक, यानी कि टॉप के जो पाँच प्रश्न करने वाले थे ऊपर से, वो लोग चौदह से पैंतालीस यहाँ दिखाया गया, पैंतालीस ही सीट थी जनरल में, तो ये सेलेक्ट हो गए, यानी पाँच तक ऊपर से सुरक्षित हैं। लेकिन इस बार टॉप फाइव तक जिनका है वो भी सुरक्षित नहीं हो सकते हैं, शायद सीटों की संख्या है तो माना भी जा सकता है, लेकिन अब उसके नीचे आप देख रहे हैं तो कोई भी सुरक्षित नहीं है। जैसे देखिए नब्बे प्रश्न पर छठवें नंबर पर देखिए ग्यारह हैं, यदि सातवें नंबर वाला जो उससे नीचे प्रश्न था उस पर सत्रह लोग हैं, फिर आठ पे दस लोग हैं, लेकिन आपकी संख्या चढ़ी हुई है तो एक एक प्रश्न पर पचास साठ ऐसे बच्चे मिल जाएंगे आपको। तो आप सीटों की संख्या देख ही रहे हैं, तो दो ही प्रश्न पे हो सकता है साठ साठ बैठे हो तो एक सौ बीस हो जाएंगे। तो इस तरह से कट ऑफ काफ़ी अनुमान लगाना अब मूर्खतापूर्ण है, फिर भी मैं एक अनुमान लगाया हूँ इस हिसाब से।
देखिए, जनरल का 390 प्लस यदि आपका टोटल जोड़ के बन रहा है, मैं प्रश्नों की संख्या के हिसाब से नहीं, मार्क्स के हिसाब से बता रहा हूँ, आप जोड़ लीजिए और इंटरव्यू में आप 45 जोड़ करके और देख लीजिएगा। 390 जो है वह लगभग सुरक्षित है। ओबीसी में 380 प्लस जो है वह भी लगभग सुरक्षित, लगभग शब्द का मतलब समझिएगा, लेकिन एक तरह से इस पर मेरा विश्वास है कि इतना है तो सुरक्षित है। एससी, एससी में 370 प्लस सुरक्षित है। इस बार हो सकता है ये और ऊपर भी जा सकता है, इसका कोई ठिकाना नहीं है, बहुत आश्चर्यचकित किया है। और ईडब्ल्यूएस जिसके बारे में कई लोग पूछते हैं, अब भरे थे बड़े आसान्वित थे, इनका कटाफ ही ऊपर रह गया, तो इनका 376 से 380 के आसपास आ सकता है, लेकिन इसको पीला किया हूँ क्योंकि मेरा भी दिमाग अभी काम नहीं कर रहा है इसको लेकर के। अब देखिए, निम्नलिखित तथ्यों से संबंधित प्रश्नों के उत्तर गुप्त सूत्रों या आंतरिक सूत्रों की जानकारी रखने वाले चैनलों से ही पूछें, क्योंकि यह मेरे लिए भी एक पहेली ही है। पहला प्रश्न क्या है, तदर्थ शिक्षकों का क्या होगा, भगवान जाने। दूसरा, ईडब्ल्यूएस का कैसे चयन होगा, आप लोगों का चयन हो जाएगा, आप लोग भी जान जाएंगे और हम लोग भी जान जाएंगे। अंत में यदि कुल मिला के कहा जाए तो निचोड़ फिर से जहाँ से शुरू किए थे वहीं आ गए। सभी आवश्यक डॉक्यूमेंट तैयार कर लें। इसमें सबसे बड़ी समस्या मेडिकल को लेकर के आ रही है बच्चों को। मेडिकल का कोई फॉर्मेट ऐसा नहीं आयोग ने जारी किया है। आप एक ये नॉर्मल डॉक्यूमेंट होता है, इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसको किसी भी फॉर्मेट में बनवा करके अपलोड कर दीजिए, वही प्रस्तुत कर दीजिएगा। दूसरा, इंटरव्यू में 45 अंक प्राप्त करने के लिए हर संभव आप प्रयास कीजिए, उचित प्रयास कीजिए कि कम से कम उतना मिल जाए। उतना पा जाएंगे आप तो चाहे चयन हो या न हो, आपको अफसोस नहीं रहना है जीवन में, मैंने अपना प्रयास किया, ठीक है। और कॉलेज चयन में विशेष सतर्कता बरतें, क्योंकि यदि आप कॉलेज चयन में सतर्कता नहीं बरतते हैं तो आपका चयन होने के बाद भी कोर्ट का चक्कर लगाना पड़ सकता है। यदि कोई आपके मन में प्रश्न हो तो आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर सूचित करेंगे। और मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा दोस्तों, मैं इस चैनल को बहुत ही मित्रवत चलाना चाहता हूँ। जो लोग भी हमारे चैनल से जुड़े हैं, आप लोग देखते होंगे कि मैं सोशल मीडिया की तरह से, जैसे टेलीग्राम है, व्हाट्सअप है, उसका इस्तेमाल आप लोग करते हैं एक दूसरे से बात करने के लिए। मैं यूट्यूब पे ही कोई भी प्रश्न होता है, जिसका भी कोई समस्या होता है, मैं ज़रूर से जवाब देता हूँ और आप लोगों से भी अपेक्षा रखता हूँ कि इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे। कहीं हमसे गलती हो जाए तो आप लोग हमें ज़रूर से सूचित करेंगे, मैं उसमें आगे सुधार करने की कोशिश करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों।